Hello everyone, कैसे हुँ आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल लग रहे होंगे मीठा खाने का अगर दिल करें तो बना लें Sweet rice यानि कि मीठा चावल तो वैसे ही मुझे भी मीठा खाने का दिल किया तो मैंने बना लिया है आज स्वीट राइस यानि की मीठा चावल जर्दा बहुत यासान सी रेसिपी है घर पर आप फटा फट से बना के इंजुआई कर सकते हैं या फिर अपने घर आये महमानों को भी बना के खिला सकते हैं या फिर आप किसी भी फेस्टीबल पर भी बना के इसे खा सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी सबसे पहले मैं बासमती चावल ले रही हूँ दो कब बासमती चावल ली हूँ और इसे बहुत अच्छे से मैं धुल लूँगी यह मैंने बहुत अच्छे से धुल लिया है उसके बाद इसमें 2 कप भरके मैं पानी डाल रही हूँ और पानी डालके मैं 15 मिनिट के लिए इसे छोड़ दूँगे ऐसे ही आप नॉर्मल चावल से भी इसे बना सकते हैं अब मैं एक बरतन में पानी ली हूँ इतना पानी कि ये चावल गल जाए इसमें पानी लेने के बाद उसमें मैं 4 छोटी इलाची यानि कि हरी इलाची चार लॉंग एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा और दो तिछ पत्ते में डाल के बॉयल कर रही हूँ जब पानी में बहुत अच्छे से बॉयल आ जाए फिर इसमें मैं डाल दूँगी भींगे वे चावल अब इसको बॉयल करना है ये जब एक बॉयल आ जाए फ्रेंट्स उसके बाद इसमें हम डालेंगे कलर और कलर आपको जो भी पसंद हो डाल सकते हैं मुझे यलो डालना था इसलिए मैं डाल रही हूँ यलो कलर आप औरेंज या फिर रेड भी डाल सकते हैं अब इसको मैं कवर करके कुक करूंगी 90% तक 90% तक ये कुक हो गया है देख सकते हैं आप मैं इसे आपको चावल को दिखा रही हूँ ये देखे फ्रेंट्स 90% तक कुक हो गया है ऐसी होने चाई एक तम मैसी मैसी चावल नहीं करना है वरना ये मीठा चावल अच्छा नहीं बनेगा अब इसमें जो खड़े मसाले रहे गए हैं उसे आप चाहें तो एक एक करकी निकाल के अलग कर दीजिए चावल को साइड रख दीजिए और एक कड़ाई में डालिए घी घी मैं डाली हूँ चार टेबली स्पून और अपने मन पसंद का ड्राइफरूट डाल दीजिए मैं काजू किसमिस बादाम और नारियल डाली हूँ और इसे लो फ्लेम पे ही भुनूंगी फ्लेम को लो ही रखिएगा वरना ड्राइफरूट बहुत जल्दी जल जाते हैं और इसे बहुत अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका जब किसमिस फूल जाए तो ये अच्छे से फ्राई हो जाता है इसे निकाल दीजिए मैं ड्राइ फ्रूट निकाल दे थी और उसी घी में उसी कड़ाई में मैं डाली हूँ एक कप भर के पानी और फिर मैं दुबारा से आधा कप डाली हूँ यानि कि देड़ कप मैं पानी डाली हूँ और उसमें मैं डाल रहे हूँ दो कप भर के चीनी चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं मैं दो कप चावल दी थी इसलिए मैं चीनी दो कप ले रही हूं मीठा बहुत अच्छा हुआ था और एक चिपचिपी से चास्नी बना लेनी है कोई तार वाली चास्नी नहीं बनानी है अच्छी खासे चिपचिपी हो जानी चाहिए तो अब मैं इसमें डाल दूँगी बॉयल की हुए चावल बॉयल की हुए चावल पूरे इस चास्नी में डाल देने हैं तो ये मैं पूरा चावल डाल दी हूँ याद रखिएगा चावल फूल कुक नहीं होना चाहिए एकतम मैसी मैसी नहीं होना चाहिए 90 परसेंट तक कुक होना चाहिए तभी ये मीठा चावल बहुत अच्छा बनता है खिला-खिला और इसे बहुत अच्छे से mix कर दीजिए mix करने के बाद इसे आप low flame पे छोड़ दीजिये 5 मिनट के लिए cover करके तो यह बहुत अच्छे से मैं mix कर दीजू और cover करके मैं इसे छोड़ दूँगी 5 मिनट के लिए यह पूरे हो गया है 5 मिनट अब मैं इसे उलट पलट कर दे रही हूँ देख सकते हैं पूरा चासनी सोख चुका है इसमें बिल्कुल भी चासनी नहीं बची है अब उपर से फ्राइ किये हुए ड्राइफ फ्रूट्स डाल देंगे और मावा डाल देंगे ड्राइफ फ्रूट्स, मावा या फिर चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं तो यह घर का बना हुआ मावा है इसे मैं डाल दे रही हूँ और उसके ऊपर टूटी फ्रूटी डाल दे रही हूँ तूटी फ्रूटी बिल्कुल भी आप चाहें तो इसे इसकिप भी कर सकते हैं इसे कवर करके तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रखी थी मैं तीन मिनट के बाद धकन को हटा के उसके ऊपर मैं डाल दे हूँ कियोडा वाटर इससे बहुत ही अच्छी खुस्बू आती है कियोडा वाटर डालने के बाद इसे उलट पलट करके बहुत अच्छे से मिक्स कर दिये ताकि चारों तरफ मावा और ड्राइ फ्रोट्स टोटी फ्रोटी और कियोडा जल अच्छी से मिक्स हो जाए और ये मैं सर्फ कर दी हूँ फ्रेंड्स कैसा लग रहा है आपको स्वीट राइस बहुत ही बहुत ही ज्यादा टेस्टी बना हुआ है बहुत ही आसान सी रेसिपी है जरूँ ट्राइ कीजिएगा बहुत ही जटबड से बन जाने वाली स्वीट राइस की रेसिपी आपके साथ श्यार की हूँ आई होग कि आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स अगर पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा श्यार कीजिएगा और जादा से जादा सब्सक्राइब कीजिए चैनल पर नए हैं तो प्लीज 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 सब्सक्राइब करके ही चाहिए